दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अपना चैनल indhinditech में। दोस्तों यूपीआई मनी ट्रांसफ़र के लिए या फिर पेमेंट करने के लिए हम लोग PhonePe एप्लीकेशन ज़रूर इंस्टॉल करके रखे हैं और उसका इस्तेमाल भी ज़रूर कर रहे हैं। यहाँ पर PhonePe को लेकर एक बहुत बड़ा नोटिफिकेशन दिया गया है PhonePe की तरफ से, जो कि PhonePe का वॉलेट सर्विस है। आप लोगों को पता ही होगा कि PhonePe का वॉलेट सर्विस है। यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा, PhonePe wallet पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर आप लोगों को यह भी पता होगा कि PhonePe wallet में अब आप जो है यूपीआई से, डेबिट कार्ड से और क्रेडिट कार्ड से भी लोड मनी कर सकेंगे, जो कि इससे आप मर्चेंट पेमेंट भी कर सकते हैं। जो भी आपका वॉलेट बैलेंस है इससे आप मर्चेंट पेमेंट कर सकते हैं, रिचार्ज कर सकते हैं, बिल पेमेंट कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों एक बहुत बड़ा खबर निकलकर सामने यह आ रहा है कि PhonePe का वॉलेट जो है बंद हो जाएगा, इनएक्टिव हो जाएगा। चलिए पूरा मामला क्या है इस पर हम बात कर लेते हैं और आपको यहाँ पर प्रूफ भी दिखा देते हैं। देखिए PhonePe की तरफ से सुबह सुबह नोटिफिकेशन भेजा गया, जो कि नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक करके हम आपको दिखाना चाहेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ there are changes to wallet uses from February 2021, यानी कि जो है फरवरी 2021 से वॉलेट इस्तेमाल करने में कुछ बदलाव होने वाली है। चलिए इस पर क्लिक करके हम आपको डिटेल में बता देते हैं कि आखिर मामला क्या है। Important update on your wallet करके लिखा गया है, जो कि आप देख सकते हैं। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर बताया गया है कि आरबीआई के गाइडलाइन के अनुसार से यदि आप फाइनेंशियल ईयर यानी कि लास्ट 12 मंथ तक अपने वॉलेट से किसी भी प्रकार का ट्रांजैक्शंस नहीं किए हैं तो वैसे स्थिति में आपका जो वॉलेट सर्विस है वो बंद कर दिया जाएगा, इनएक्टिव कर दिया जाएगा। आप लोगों को पता होगा कि इससे पहले आरबीआई की तरफ से एक गाइडलाइन जारी किया गया था, जहां पर बताया गया था कि अगर आपने वॉलेट का मिनी केवाईसी कंप्लीट करके रखा है उसका वैधता भी लाइफ टाइम रहेगा, लेकिन उसमें कुछ लिमिट आते हैं जो कि महीने का दस हज़ार रुपया का लिमिट आता है। उसी लिमिट के साथ जो है आप वॉलेट सर्विस का इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे पहले दोस्तों ये था ना कि अगर आप अपने वॉलेट का मिनी केवाईसी कंप्लीट करके रखे हैं तो वैसी स्थिति में एक साल के अंदर अंदर अगर आप उसका फुल केवाईसी कंप्लीट करते हैं उसके बाद ही आप एक साल के बाद इस्तेमाल कर सकेंगे। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आरबीआई के नया गाइडलाइन के मुताबिक मिनी केवाईसी का वैधता भी लाइफ टाइम कर दिया गया। उसके बाद आरबीआई का एक और गाइडलाइन निकला जो कि यहाँ पर लिखा हुआ आप देख सकते हैं, यदि आपका वॉलेट सर्विस जो है मिनी केवाईसी के साथ एक्टिव है या फिर फुल केवाईसी के साथ एक्टिव है, अगर आप फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस यानी कि फाइनेंशियल ईयर में कोई भी ट्रांजैक्शंस नहीं किए हैं, लास्ट 12 मंथ तक अगर आप जो है कोई भी ट्रांजैक्शंस नहीं किए हैं तो वैसे स्थिति में आपका जो वॉलेट अकाउंट है, वॉलेट है, वो बंद कर दिया जाएगा। जो कि यहाँ पर फरवरी 2021 से पहले आप लोगों को कुछ ना कुछ यहाँ पर ट्रांजैक्शंस करना पड़ेगा। वॉलेट जो है इनएक्टिव हो जाता है तो उसमें पड़े हुए राशि का आप इस्तेमाल नहीं कर सकेंगे। जो भी आपका अमाउंट है उससे आप जो है कहीं पेमेंट नहीं कर सकोगे और ना ही विड्रॉवल बैलेंस को आप जो है विड्रॉ कर सकोगे। लेकिन हाँ, एक बात यहाँ पर बताया गया है कि अगर जो है आपका वॉलेट जो है बंद हो जाता है, इनएक्टिव हो जाता है, तो उसके बाद PhonePe का जो गिफ्ट वाउचर है, जो कि आप लोगों को पता होगा, PhonePe का गिफ्ट कार्ड वाला एक ऑप्शन है, वहां पर आप लोगों का कैशबैक वगैरह मिलेंगे, जो कि आपका अभी कैशबैक वगैरह वॉलेट में मिल रहा होगा, वो जो है PhonePe के गिफ्ट कार्ड वाले सेक्शंस में मिलेंगे। और जब वॉलेट इनएक्टिव हो जाएगा तो ना तो आप जो है वॉलेट से कोई ट्रांजैक्शंस कर पाओगे, ना ही वॉलेट में आप टॉपअप कर पाओगे। यहाँ पर बताया गया है कि यदि आप अपने वॉलेट को बंद होने से बचाना चाहते हैं तो आपको फरवरी 2021 से पहले उसमें जो है ट्रांजैक्शंस करना पड़ेगा। आपको जो है किस प्रकार के ट्रांजैक्शंस करना है ये भी यहाँ पर बताया गया है। जैसे आप यहाँ पर रिचार्ज कर सकते हैं, उसके बाद इलेक्ट्रिसिटी बिल पेमेंट कर सकते हैं, डीटीएच या फिर other house hold bill payment कर सकते हैं, ऑनलाइन शॉपिंग कर सकते हैं। उसके बाद कॉन्टैक्टलेस पेमेंट जो है आप यहाँ पर कर सकते हैं, जैसे क्यूआर कोड वगैरह का इस्तेमाल आप करके वहाँ पर स्टोर पर पेमेंट कर सकते हैं या फिर स्विच वगैरह भी आप पेमेंट कर सकते हैं। तो इस प्रकार के अगर आप ट्रांजेक्शन्स कर लेते हैं ना तो उसके बाद आप लोगों का वॉलेट जो है इनएक्टिव नहीं होगा, क्योंकि आप जो है फाइनेंशियल ईयर में कोई ना कोई ट्रांजेक्शन्स कर लिए हैं, लास्ट बारह मंथ तक आपने कोई ना कोई ट्रांजेक्शन्स कर लिया है। दोस्तों यहाँ पर अगर आप वॉलेट में टॉपअप करना चाहते हैं तो अभी तो आप टॉपअप कर ही सकते हैं, क्योंकि अभी जो है आपका वॉलेट एक्टिव है। अब सवाल आता है कि अगर आपका वॉलेट इनएक्टिव कर दिया जाता है तो क्या वह फिर से एक्टिव होगा या फिर नहीं होगा। देखिए दोस्तों, आपका वॉलेट अगर एक बार इनएक्टिव कर दिया जाता है तो यहाँ पर सदा के लिए इनएक्टिव नहीं किया जाएगा। अगर आप उसे फिर से एक्टिवेट करवाना चाहते हैं तो इसके लिए आपसे जो है ऑथेंटिकेशन मांगे जाएंगे। वो किसी भी प्रकार का हो सकता है। जब आपने केवाईसी किया था, मिनी केवाईसी, वही डॉक्यूमेंट आपसे मांगे जा सकते हैं, या फिर आपसे जो है कोई अन्य डॉक्यूमेंट भी मांगे जा सकते हैं, या फिर आपको फिर से बोला जा सकता है कि आप जो है केवाईसी कंप्लीट करिए। लेकिन यहाँ पर खुलकर ये नहीं बताया गया है कि आपका ऑथेंटिकेशन किस रूप में होगा, किस प्रकार से आपका ऑथेंटिकेशन होगा। लेकिन ये बताया गया है कि यहाँ पर ऊपर में बताया गया ट्रांजैक्शंस अगर आप नहीं करते हैं तो वैसी स्थिति में आपका जो वॉलेट है वो इनएक्टिव हो जाता है और उसके बाद ऑथेंटिकेशन करके आप एक्टिवेट करवा सकते हैं, जिसके बारे में ये नहीं बताया गया है कि ऑथेंटिकेशन में क्या क्या ज़रूरी पड़ेगा। यहाँ पर यह बताया गया है कि आपको जो है फिर से यहाँ पर ऑथेंटिकेशन की ज़रूरत होगा। तो आप लोग जो है अपना वॉलेट से ज़रूर ट्रांजैक्शंस कर लीजिएगा। लास्ट बारह मंथ तक अगर आप ट्रांजैक्शंस नहीं किए हैं तो वैसी स्थिति में आप अपने वॉलेट अकाउंट से जरूर ट्रांजैक्शंस कर लीजिएगा। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि आप वॉलेट to bank ट्रांसफर भी काफ़ी आसानी से कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर क्यूआर कोड को स्कैन करके, जैसे मर्चेंट वाला क्यूआर कोड है, PhonePe का मर्चेंट क्यूआर कोड, उसे आप स्कैन करके अपने बैंक अकाउंट में ले सकते हैं। लेकिन ध्यान ये रखना कि PhonePe का जो मर्चेंट क्यूआर कोड है वो वॉलेट पेमेंट को एक्सेप्ट कर सके। यहाँ पर सिंपल से आपको स्कैन क्यूआर कोड वाले ऑप्शंस पर क्लिक करना है, आपका डिवाइस का कैमरा स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद आपको मर्चेंट वाला क्यूआर कोड स्कैन कर लेना है कुछ इस प्रकार से।
और स्कैन करने के बाद जो भी वॉलेट में पड़ा हुआ राशि है इसे आप अपने बैंक अकाउंट में ले सकेंगे इस प्रकार से। और यहाँ पर पे वाले ऑप्शंस पर क्लिक करके आप आसानी से पेमेंट कर सकेंगे। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि इस प्रकार के पेमेंट भी करते हैं ना क्यूआर कोड को स्कैन करके, तो ये काउंट हो जाता है और आपका वॉलेट जो है इनएक्टिव नहीं होता है। तो दोस्तों जो भी अपडेट आया था PhonePe की तरफ से और आरबीआई के नया गाइडलाइंस के बारे में भी हमने बताया, तो उम्मीद करेंगे कि आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और इसी प्रकार के वीडियो प्राप्ति के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। यदि इस वीडियो से जुड़ी कोई भी सवाल हो तो वीडियो के नीचे कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में, हमें दीजिए इजाज़त, तब तक के लिए गुड बाय।